Hello friends, welcome to civil services dream. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि UPSC MAINS एग्ज़ाम में कितने पेपर होते हैं, उसका Time Table कैसा Time Table कैसा रहता है, क्योंकि चैनल पर अब काफ़ी लोग, नए लोग भी जुड़े हुए हैं जो ये एग्ज़ाम आगे चलकर देना चाहते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा कि एक वीडियो हमने अपलोड किया था जिसमें आपको बुक लिस्ट बताई थी यूपीएससी प्रीलिम्स एग्ज़ाम के लिए। तो उस पर बहुत सारे नए लोगों ने कमेंट्स करके पूछा था कि मेंस एग्ज़ाम में कितने पेपर होते हैं, एक ही दिन में सारे पेपर हो जाते हैं या अलग-अलग होते हैं, टोटल कितने पेपर्स होते हैं। तो हालांकि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको सब कुछ बताया था कि कितने पेपर होते हैं, कितने कितने घंटे के होते हैं, लेकिन अब जो 2019 का अभी जो अभी जो पेपर चल रहे हैं, आज 20 सितंबर है, आज इसका पहला पेपर हुआ है एसे का। तो ये पेपर जो एसे वाला अभी हुआ है आज, ये भी मैं इस वीडियो के बाद में आपको अपलोड करके दिखा दूंगा। लेकिन पहले हम ये बता देते हैं आपको कि इसका Time Table कैसा होता है, ठीक है, कैसे पेपर होते हैं। तो आगे चलकर ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, जो लोग आगे भविष्य में ये एग्ज़ाम देंगे उनके लिए। ओके, तो देखिए होता क्या है कि देखिए टोटल 9 पेपर होते हैं, जिसमें से 7 पेपर के ही मार्क्स जोड़े जाते हैं। 2 पेपर लैंग्वेज के होते हैं जिनके मार्क्स जोड़े नहीं जाते, फाइनल मेरिट में नहीं ऐड किए जाते हैं, बस उनको पास करना ज़रूरी होता है। तो देखिए एक दो सेशन होते हैं, एक तो सुबह वाली मीटिंग में एग्ज़ाम होता है और दूसरा शाम वाली मीटिंग में। तो सुबह की जो सुबह का जो सेशन होता है नौ, वो 9 बजे से 12 बजे तक, यानी तीन घंटे के तीन घंटे का पेपर होता है। हर एक पेपर तीन तीन घंटे का होता है। ओके, और जो शाम वाली मीटिंग होती है वो होती है 2 बजे से लेकर शाम को 5 बजे तक, यानी बीच में जो 12 से लेकर 2, मतलब 2 घंटे का गैप होता है बीच में। तो कैसे होते हैं पेपर, देखिए यहाँ पर 20 सितंबर को जो फ्राइडे को एग्ज़ाम हुआ है, यानी आज, ये पेपर हुआ है एसे का। तो पेपर 1 जो होता है, सबसे पहला पेपर होता है एसे का, निबंध का, ठीक है, जो कि इस वीडियो के बाद हम आपको अपलोड करके दिखाएंगे। तो एसे का पेपर, सारे ही पेपर ये 250 नंबर के होते हैं, ढाई ढाई सौ नंबर के होते हैं और तीन तीन घंटे का टाइम होता है, 3 घंटे का। ओके, तो आज जो पेपर हुआ है वो एसे का पेपर हुआ है और इसके बाद आज एसे वाला पेपर एक ही दिन में हो जाता है, 3 घंटे का। उसके बाद अगले दिन यानी 21 सितंबर को सैटरडे को 2 पेपर होंगे, जो कि पेपर 2 और पेपर 3। तो पेपर 2 जो होगा वो जीएस फर्स्ट पेपर का होगा और पेपर 3 जो होगा वो जीएस सेकंड पेपर का होगा। ये भी ढाई ढाई सौ नंबर के ही होते हैं, तीन तीन घंटे का पेपर होता है। तो इसका Syllabus जो भी है, जीएस फर्स्ट, जीएस के चारों पेपर का Syllabus हमने पहले ही अपलोड कर दिया था, नहीं देखा है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। ओके, तो जीएस के पेपर देखिए लगातार हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। 21 सितंबर को सुबह वाली मीटिंग में जीएस का फर्स्ट पेपर हुआ, उसके बाद शाम वाली मीटिंग में जीएस का सेकंड पेपर होगा। 22 सितंबर को यानी अगले दिन, उसी के अगले दिन जीएस थर्ड पेपर होगा और जीएस फोर्थ पेपर यानी पेपर 4 और पेपर 5 होगा। यानी जीएस के चारों पेपर लगातार होते हैं, इस तरीके से आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर 23, 24, 25, 26, 27 को छुट्टी रहेगी और फिर 28 तारीख को यहाँ पर सैटरडे को लैंग्वेज का पेपर होगा।
ये पेपर भी तीन घंटे का होगा, लेकिन लैंग्वेज का पेपर जो होते हैं वो तीन तीन सौ नंबर के होते हैं, ठीक है। बाकी सारे पेपर जिनके मार्क्स ऐड किए जाते हैं वो तो ढाई ढाई सौ नंबर के होते हैं, लेकिन लैंग्वेज का पेपर, इंडियन लैंग्वेज का पेपर और इंग्लिश का कंपलसरी पेपर, ये पेपर तीन तीन सौ नंबर के होते हैं, तीन तीन घंटे के ही होते हैं। तो इंडियन लैंग्वेज में कौन सी लैंग्वेज आप चूज़ कर सकते हैं? देखिए, कोई भी आपका मीडियम रहे, एक इंडियन लैंग्वेज चूज़ करके आपको वो क्वालिफाइंग पेपर पास करना ज़रूरी होता है। तो ये सारी लैंग्वेज यहाँ पे दी गई हैं, जैसे असमिया लैंग्वेज, बंगाली, बोडो, डोगरी, जो भी है भारतीय संविधान में वर्णित हैं बाईस भाषाएं, कोई भी आप एक ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हिंदी दी गई है। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जिनका हिंदी मीडियम है उनको हिंदी लेना ज़रूरी है, ठीक है, ऐसा कोई बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। आप कोई भी मीडियम लेकर इनमें से कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, ओके। और दूसरा पेपर जो होगा, पेपर बी, वो होगा इंग्लिश का। ये सभी को देना होगा, चाहे आपका इंग्लिश मीडियम हो चाहे हिंदी माध्यम हो, ये सबको पास करना ज़रूरी होता है। अच्छा, ये तीन तीन सौ नंबर के होते हैं दोनों पेपर, और इनके क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं सेवेंटी फाइव मार्क्स। यानी इस पेपर को अगर पास करना है इंडियन लैंग्वेज वाला और इंग्लिश वाला, तो कम से कम पचहत्तर नंबर तो आपको लाने ही होंगे दोनों पेपर में अलग अलग, ठीक है। इससे कम अगर आते हैं तो बाकी पेपर्स की कॉपियाँ नहीं चेक होती हैं, मतलब ओके। तो इन दोनों पेपर्स, लैंग्वेज पेपर्स को पास करना बहुत ज़रूरी होता है, तो इस पर भी आपको ध्यान रखना है इसका भी। ये जब भी पेपर होंगे तो मैं आपको अपलोड करके दिखा दूंगा कि कैसे पेपर पूछे जाते हैं, खासतौर पर नए लोगों को बहुत इससे हेल्प मिलेगी जानने के लिए। उसके बाद आपका पेपर होता है पेपर सिक्स और पेपर सेवन। ये दोनों पेपर जो होते हैं वो Optional Subject के होते हैं, एक ही दिन हो जाता है, सुबह और शाम की मीटिंग में मिला के। तो ये संडे को होगा। देखिए एक और यहाँ पर जो पेपर हुआ था बाईस तारीख को होगा, वो भी संडे को होगा। यानी यूपीएससी संडे मंडे नहीं बनाती है, एग्ज़ाम आपको आपका संडे को भी हो सकता है, ओके। तो कभी आपको, आप भविष्य में कभी मेंस एग्ज़ाम दें तो ये बिल्कुल याद रखें कि संडे को भी पेपर होता है, तो संडे मान के कभी छुट्टी ना समझें उस दिन, मतलब अपनी स्कीम को अच्छी तरीके से आप चेक कर लें, ओके। और इसके बाद जो है अभी हम वीडियो में अपलोड करके आपको बता देंगे कि आज जो पेपर हुआ है बीस सितंबर को, ऐसे ये ढाई सौ नंबर का पेपर होता है, और दो दो ऐसे लिखने होते हैं आपको, एक मतलब एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस नंबर के दो, दो ऐसे होते हैं एक ही पेपर में, ठीक है। वो आपको हज़ार से लेकर बारह सौ शब्दों में लिखने पड़ते हैं, जो कि हम अगले वीडियो में आपको अपलोड करके पूरा दिखा देंगे, ओके। तो उम्मीद है कि आपको इसका Time Table समझ में आ गया होगा कि कैसे इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है। तो ठीक है, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।